साल 1991 में आई फिल्म सौगंद से जितनी पहचान अक्षे कुमार को मिली थी उतने ही पॉपलाइटिव फिल्म में उनके साथ रोमैंस करने वाली एक्ट्रस शान्दि प्रिया को भी मिली थी जिन्होंने अपने इस पहली ही फिल्म से लोगों का दिल चीत लिया था और काफी कम समय में ही इंडस्ट्री की मशूर अभिनेत्री बन गई थी जिसके बाद इन्होंने अपने सारे सपनों को पूरा किया और खुशियों से भरी हुई जिन्दगी जी पर इनकी इस खुशियों से भरी हुई जिन्दगी में एक गम भी है अपने सबसे प्यारे सपने को पूरा ना कर पाने का गम. यूं तो इन्होंने अपनी सफलता से मिले नाम और शोहरत के साथ ही अपने सारे सपनों को पूरा किया पर आज भी इनका एक ऐसा सपना है जिसे ये चहकर भी पूरा नहीं कर सकती हैं ना तो पैसों से और ना ही किसी की मदद से इसलिए इनका वे सपना आज भी अधूरा है तो आज के हमारे इस वीडियो में हम आपको इनके उसी अधूरे सपने से रूबरू करवाने वाले हैं जिसे जानकर आप भी हैरान रह जाएंगे अगर आप भी इनके उसी अधूरे सपने के बारे में जानना चाह वे अधूरा सपना अपने लाइफ पार्टनर के साथ अपने पूरी जिंदगी गुजारना था पर अफसोस इनका ये सपना हमेशा के लिए अधूरा रह गया। अपने पती के साथ अपने पूरी जिंदगी बिताने का सपना दिखने लगी थी और इनका ये सपना धीरे धीरे इन्हें सच भी होता हुआ नजर आया। पती की मौत की बाद इनकी जिंदगी में जैसे सब कुछ ठहर गया था। दो बच्चों के जमेदारी अब इने अकेले उठानी थी लेकिन गिर कर समहलने और हार कर जीतने वालों को ही बाजी कर कहते हैं। श्यांति प्रिया ने नजर खुद को फिर से साबित किया बलकि नीजी सिंदगी में एक अच्छी माँ और बहतरीन इंसान बन कर भी उभरी। आज भले ही श्यांति प्रिया अपनी एक खुशाल जिंदगी बिता रही है पर आज भी इने अपने इस अधूरे सपने का बहुत कम है जिसे अब ये चाहकर भी पूरा नहीं कर सकती। तो दोस्तों आप इनके इस अधूरे सपने के बारे में क्या कहना चाहेंगे आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं साथ ही बॉलिवूड से जुड़ी ऐसी ही मसालेदार खबरों को जानने के लिए आप हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें